स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो में। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्यों होने वाला है? क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग ग्रामर का next topic types of adverb के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये adverb होता क्या? सबसे पहले एक क्वेश्चन बनता है कि adverb आखिर है क्या सर? देखिए, इसके जस्ट पहले वाली वीडियो में मैंने बताया, जैसे कि मैं जीरो टू एडवांस लेवल्स का जो ग्रामर में पढ़ा रहा हूँ, तो मेरा एक तरीका है कि मैं लाइन बाय लाइन से सीक्वेंस के हिसाब से मैं चलूँ। तो पार्ट ऑफ स्पीच का एक भाग एडजेक्टिव के बारे में मैं अपने पिछले वाले वीडियो में पढ़ा दिया हूँ। एडजेक्टिव क्या करता था? एडजेक्टिव में जितने भी वर्ड थे ना, हालांकि टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव भी मैं पढ़ा दिया हूँ। एडजेक्टिव का मुख्य काम ये था कि जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताए। जैसे सपोज मान के चलिए कि मैं अगर गरीब हूँ तो मेरी गरीबी के बारे में बता रहा है, यानी कि मेरे बारे में, हमारी गुणवत्ता के बारे में अगर बता रहा है कि मेरी गुण क्या है कि मैं गरीब हूँ, अगर मैं अमीर हूँ तो मेरा गुण यही है कि मैं अमीर हूँ, ठीक है ना। तो अगर जो नाउन और प्रोनाउन की, ठीक है ना, विशेषता को बताए, उसके गुण के बारे में बताएं, तो उसे हम लोग एडजेक्टिव कहते हैं। तो एडजेक्टिव वाली ऑलरेडी वीडियो नहीं देखोगे तो आप देख लीजिएगा, वो मैं पढ़ा चुका हूँ। और ये भी जो adverb है ना, ये भी adverb एडजेक्टिव की तरह ही काम करता है। बहुत ही आसान है इसको समझना। देखिए, एडजेक्टिव और adverb में फर्क कितना होता है। एडजेक्टिव जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताता है, और adverb जो कहीं ना कहीं से एडजेक्टिव की तरह काम करके नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताने के साथ साथ ये वर्ब की विशेषता को बताता है, इसे हम लोग adverb कहते हैं। I hope कि ये बातें समझ में आपको आ गई होगी। अब देखते हैं यहाँ पर क्या चीज कि ये जो टाइप्स ऑफ adverb है ना, टाइप्स ऑफ adverb, आखिर adverb के कितने टाइप्स होते हैं? तो कुल मिला जुला करके नौ, यानी कि adverb के भी नौ संतान हैं। इसके जस्ट पहले वाली वीडियो अगर आप नहीं देखे होंगे ना तो देख करके आइएगा, मैं लाइन बाय लाइन से पढ़ा रहा हूँ। किसी भी क्लास का विद्यार्थी क्यों ना हो, मतलब टेंथ ट्वेल्व या फिर किसी भी कंपटीशन की तैयारी करने वाले विद्यार्थी क्यों ना हो, no problem, it doesn't matter to that. ये किसी भी क्लास के विद्यार्थी के लिए लागू होता है। जीरो टू एडवांस लेवल का ग्रामर का नॉलेज जिसके पास होगी ना, वो किसी भी एग्जाम में बैठ सकता है और ग्रामर का प्रत्येक क्वेश्चन को सॉल्व आसानी से कर सकता है। तो देखिएगा यहाँ पर हम लोग adverb के बारे में क्या समझा। देखिए, सबसे पहले मैं बता रहा हूँ फिर से कि हम लोग क्या समझा कि सुनिएगा ध्यान से, हम लोगों ने थोड़ी देर पहले एडजेक्टिव के बारे में चर्चा इसलिए कर रहा था ताकि एडजेक्टिव के बाद अगर adverb की तुलना किया जाए तो एडजेक्टिव और adverb में कुछ ज़्यादा का अंतर नहीं होता है, ये दोनों विशेषता बताने वाली ही वर्ड होता है। लेकिन हम लोगों ने क्या समझा, एडजेक्टिव जो होता है ना वो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताता है, और adverb क्या है भाई, adverb क्रिया विशेषण क्या है जो कहीं ना, अच्छा देखिए adverb शब्द कैसे बना है। देखिए एडजेक्टिव, एडजेक्टिव प्लस वर्ब के साथ अभिक्रिया करा दो, adverb बन जाएगा। क्या मतलब, देखो एडजेक्टिव, एड, एडजेक्टिव से एड ले लिया गया, वर्ब से वर्ब ले लिया गया, और ये दोनों शब्द मिला करके adverb बन गया। अब यहाँ पर बात आती है कि यहाँ पर दो शब्द छिपा हुआ है, एक एडजेक्टिव और एक वर्ब। तो जरा दिमाग लगाइए तो इसको याद करने का ट्रिक कैसे हो सकता है, पकड़ने का ट्रिक कैसे हो सकता है, किसी भी adverb को पकड़ना कितना आसान हो जाएगा। देखिएगा एडजेक्टिव क्या करता था? नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताता था। और यहाँ ये वर्ब है ना, तो अब ये जब adverb बन गया तो adverb क्या करेगा? वर्ब की विशेषता बताएगा। फिर से एक बार सुन लीजिएगा ध्यान से। एडजेक्टिव जो हम लोग पढ़े थे ना, वो एडजेक्टिव का काम क्या था? एडजेक्टिव में जितने भी टाइप्स हम लोग पढ़े वो सब कहीं ना कहीं से प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से वो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बता रहा था, ठीक है। और ये जो adverb है ना, ये क्या करेगा? ये नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताने के साथ साथ ये वर्ब की भी विशेषता को बताएगा। सुनिएगा ध्यान से। जैसे कि सबसे पहला टाइप्स की बात करें तो ये है adverbs ऑफ टाइम, यानी कि कालवाचक विशेषण। अच्छा, इसमें देखिए क्या होता है। जैसे मान के चलिए कि अगर मैं कोई काम कर रहा हूं और मैंने थोड़ी देर पहले यही बताया कि adverb का काम क्या है, वर्ब की विशेषता को बताता है। May I have your attention please, दिमाग में ऑलवेज कीप मतलब रखिएगा कि ये क्या करता है, adverb वर्ब की विशेषता को बताता है। नाउन और प्रोनाउन की तो विशेषता को बताएगा ही बताएगा, लेकिन सबसे ज़्यादा ये वर्ब की विशेषता को बताता है। सपोज मान के चलिए कि यहाँ पर जो adverb ऑफ टाइम्स है, adverbs ऑफ टाइम कालवाचक विशेषण, इसमें जो ये टुडे वर्ड है, इस टुडे को हम adverb क्यों कहेंगे? क्यों कहेंगे कि टुडे एक adverb वर्ड है? यानी कि अगर कोई सेंटेंस में टुडे दिखाई दे तो ये adverb क्यों है, मैं बता रहा हूं, सुनिएगा। जैसे कि मैं I will, अगर मैं कह रहा हूं I will go, ठीक है ना, टुमारो, टुमारो एक ये हो गया, एक है I will go today, समझिएगा। यहां पर क्या हो रहा है ना कि दो शब्दों पर, दो वाक्यों पर ध्यान दीजिएगा। एक है जो मैं कह रहा हूं कि कल जाऊंगा, यानी जाऊंगा तो जरूर, मैं जाऊंगा तो जरूर, लेकिन कब जाऊंगा, कल जाऊंगा, ठीक है ना। तो ये हो गया टुमारो, यानी ये भी क्या हो गया, कहीं ना कहीं से एक adverb हो गया। और मैं कह रहा हूं कि मैं कल नहीं आज जाऊंगा, यानी कि मैं तो जाऊंगा जरूर, लेकिन कब जाऊंगा, आज जाऊंगा। तो I hope कि ये बातें आपको समझ में आ गया होगा। बहुत आसान है जी। देखिए आप इतने टाइप्स को देख करके घबराना नहीं, बहुत आसानी से आप इसको पिक आउट करके निकाल लेना है कि यही है adverb, यही है एडजेक्टिव, यही है वर्ब, यही है, समझ रहे हैं ना, इन्फिनेटिव वर्ब यही है, नॉन इन्फिनेटिव वर्ब, ये सब मतलब पिक आउट करना बहुत आसान हो जाता है। जितने भी पार्ट ऑफ स्पीच के मैं कैटेगरी को पढ़ा रहा हूँ ना, जितने भी टाइप्स को पढ़ा रहा हूँ ना, पूरे दिमाग में फिट कर रहा हूँ, लाइन बाय लाइन से आप दिमाग में फिट करते जाइए, बहुत आसान हो जाएगा ग्रामर। सुनिएगा ध्यान से, ये क्या कर रहा था, adverb की काम क्या था बाबू? adverb का काम ये था कि ये वर्ब की विशेषता को बताता है, यानी नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताने के साथ साथ ये वर्ब का विशेषता ज़्यादा बताता है। मैं तो जाऊंगा जरूर, लेकिन कब जाऊंगा ये पूछता है कि कब, यानी कि ये वेन वाला सवाल पूछता है, ये वेन कब, अगर कोई काम हो रहा है, कोई क्रिया हो रहा है तो कब हो रहा है। मालूम चल रहा है कि मैं कल जाऊंगा, यानी कि टुमारो भी क्या है, adverb है, ठीक है ना। अब adverb में कौन सा adverb, तो adverbs ऑफ टाइम, यानी कि ये adverbs ऑफ टाइम्स है। adverb वर्ड तो है, लेकिन adverb का कौन सा, तो adverbs ऑफ टाइम के अंतर्गत इसको रखते हैं, यानी टुडे है, टुमारो हो, यस्टरडे है, ठीक है ना। मैं कल गया था, कब गया था भाई, मैंने तो जाने का काम किया था लेकिन कल किया था, तो ये यस्टरडे भी क्या हो जाएगा, कहीं ना कहीं से adverb ऑफ टाइम्स हो जाएगा, यानी कालवाचक क्रिया विशेषण। अब बात करते हैं सेकेंड नंबर कि adverbs ऑफ फ्रीक्वेंसी, ये क्या, तो सुनिएगा, ये तो कब पूछ रहा है ना, ये कब। अब ये पूछ रहा है कि कितना बार। <laughs> सुनिएगा ध्यान से, ये क्या कर रहा था, ये किसी भी वर्ब की विशेषता को तो जरूर बता रहा था कि मैं जाऊंगा, कब जाऊंगा, कल जाऊंगा, आज जाऊंगा, मैं कल गया था, यानी कि जाने की क्रिया कब हो रही है ये adverbs ऑफ टाइम से पता चलता है। लेकिन जैसे ही adverbs ऑफ फ्रीक्वेंसी की बात आती है, आवृत्ति वाचक क्रिया विशेषण की बात जब आती है, तो क्या होता है, इसमें ये सवाल निकल करके आता है, ठीक है बताइए कि आप उस क्रिया को, उस काम को, ठीक है ना, मैंने कितना बार किया, कब नहीं, कितना बार किया। तो मालूम चला कि वंस एक बार, ट्विस दो बार, या ऑलवेज मैं हमेशा। अगर मैं जाता हूँ तो I always go, मैं हमेशा जाता हूँ। यानी यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, यहाँ पर कब नहीं, यहाँ पर पूछा रहा है कितना बार जाते हो, यानी कितना, यहाँ पर कितना, कितना वाली बात पूछा जा रहा है, हाउ वाली बात पूछा जा रहा है, ठीक है। तो I hope कि ये भी बात आपको समझ में आ गया होगा। यानी कि देखिएगा यहाँ पर देखिएगा, मैं अगर कह रहा हूँ कि आई आई ईट मैंगो, मैं आम खाता हूँ, twice, twice in a day, in a day, यानी एक दिन में, ठीक है ना, मैं कितना आम खाता हूँ, दो बार, ठीक है ना। यानी आई ईट मैंगो, मैं खाने का तो काम जरूर करता हूँ, आम, आम मैं खाने का काम जरूर करता हूँ, लेकिन कितना बार, दो बार, दो बार मैं खाता हूँ आम। बात समझ में आ रही है ना। तो यहाँ पर क्या पूछा जा रहा था कालवाचक क्रिया विशेषण में, दिमाग में फिट कर लीजिए कि इसमें वेन वाली बात पूछा जाता है, कब, यानी कोई काम हो रहा है, कोई क्रिया हो रहा है तो कब हो रहा है, और कोई काम हो रहा है तो कितना बार हो रहा है, ये किसमें पता चल रहा है, फ्रीक्वेंसी में पता चल रहा है, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी। तो जब भी कभी इस टाइप के क्वेश्चन अगर आपसे कंपटीशन लेवल में या टेंथ ट्वेल्व में कहीं भी पूछ दें कि which one of the word is, ठीक है ना, adverbs ऑफ फ्रीक्वेंसी, तो आपको वंस, ट्विस, ऑलवेज, ये जितना भी जिसमें कितने बार वाली सवाल पूछा गया ना, तो ये सब किस में आ जाएंगे, कहीं ना कहीं से एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी में आ जाएंगे, आवृत्तिवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आ जाएंगे। अच्छा देखिए, मैं आवृत्तिवाचक के बाद क्रिया विशेषण नहीं लिखा हूँ, तो आप समझिएगा, मैं थोड़ा सा जगह बचाने के लिए मैं क्रिया विशेषण नहीं लिखा हूँ, इसलिए मैं मेन मेन बातें लिख दिया हूँ। अब यहाँ पर सुनिएगा, तो ये बात क्लियर हो गई कि नहीं, वंस, ट्विस, ऑलवेज। मैं जाता हूँ, कितना बार जाते हो भाई, मैं हमेशा जाता हूँ, I always go, ये मेरी आदत है, है ना। तो कुल मिला जुला करके ये क्या हो गया, adverbs ऑफ फ्रीक्वेंसी। अब आइए तीन नंबर में बहुत इत्मीनान से समझते हैं adverbs ऑफ प्लेस, ठीक है ना। अच्छा देखिए स्थानवाचक के बारे में, देखिए आप जाते तो जरूर हो, सुनिएगा फिर से, पॉइंट शुड बी नोटेड, मैं यही बात बार बार समझा रहा हूँ कि एडवर्ब एक ऐसा वर्ड है ना जो कहीं ना कहीं से नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताने के साथ साथ वर्ब की विशेषता को बताता है, वर्ब के साथ ये जुड़ करके काम करता है, बड़ा इत्मीनान से कहता है अरे वर्ब तुम जब मान लो कि कोई क्रिया हो रहा है तो कब हो रहा है, कितना बार हो रहा है और कहाँ हो रहा है, ये सब एडवर्ब ऑफ, ठीक है ना, कहीं ना कहीं से टाइम, ठीक है ना, प्लेस, फ्रीक्वेंसी, मैनर, डिग्री वगैरह सब चीज़ के अंतर्गत आता है और उसके हिसाब से हम लोग चुन लेते हैं। सुनिएगा ध्यान से, adverbs ऑफ पैलेस की मतलब यानी स्थानवाचक क्रिया विशेषण में हम लोगों को क्या पढ़ना होता है कि देखिए भाई, ये एक ऐसा एडवर्ब वर्ड होता है जो कहीं ना कहीं से स्थान का बोध हो रहा हो, यानी किसी काम को तो जरूर होना समझा जा रहा है, यानी कोई काम तो जरूर हो रहा है, लेकिन वो काम किस जगह पर हो रहा है वही जगह हो जाएगा क्या चीज, एडवर्ब ऑफ पैलेस, ठीक है ना, adverbs ऑफ पैलेस यानी वो जगह, ठीक है ना। तो सुनिएगा, मैं कह रहा हूँ कम हियर, यहाँ आओ, आओ जरूर, लेकिन कहाँ आओ, यहाँ आओ। मैं कहूँ गो दियर, वहां जाओ, कहाँ जाओ, वहां जाओ। अगर मैं कह रहा हूँ I am very far than you, मैं तुमसे बहुत दूर हूँ, ठीक है ना, यानी कि फार क्या हो गया, कहीं ना कहीं से दूरी बता रहा है, यानी मैं हूँ, कहाँ हूँ, दूर हूँ, ठीक है ना। तो मैं अपने बारे में बता रहा हूँ, यानी कहीं ना कहीं से ये नाउन और प्रोनाउन की विशेषता भी कभी कभी मैंने बोला था कि बताएगा। और मैं हूँ तो कहाँ हूँ, तो पता ये चल रहा है कि मैं तुमसे दूर हूँ। अच्छा, मैं तुम्हारे नज़दीक हूँ, I am near you, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं से मैं अपने ही बारे में बता रहा हूँ, मैं अपने ही विशेषता को बता रहा हूँ कि अरे यार मैं तो तुम्हारे पास ही हूँ, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं से ये नाउन और प्रोनाउन पर भी टारगेट कर रहा है। तो देखिए भाई, मैं एक चीज़ बता रहा हूँ कि कभी भी एडवर्ब वर्ड ऐसा होता है ना जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताने के साथ साथ वर्ब की विशेषता को बताता है। कोई काम अगर हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, कोई बात नहीं है, लेकिन वो काम कहाँ हो रहा है, किस जगह पर हो रहा है, जहाँ पर जगह वाली बात आ जाए वो जगह क्या हो जाएगा, स्थानवाचक क्रिया विशेषण हो जाएगा। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अब आइए चार नंबर की बात करते हैं। बहुत आसानी से समझ जाना है, मैं ज़्यादा लंबा वीडियो के माध्यम से आपको नहीं समझाना चाहता हूँ, बहुत ही शॉर्ट टर्म में आपको दिमाग में फिट कर देना चाहते हैं। ग्रामर यूं चुटकियों में आप हल करके आएंगे। adverbs ऑफ डिग्री और क्वांटिटी की बात कर, कर रहे हैं। परिमाणवाचक, अच्छा परिमाण देख रहे हैं ना, रैदर, रैदर मस्ट, यानी जब भी कभी नाउन और प्रोनाउन, या अगर मान के चलिए कि अगर हमको कहना क्या है यू आर फार, सुनिएगा ध्यान से, यू आर मस्ट ब्यूटीफुल, ठीक है ना, यू आर मस्ट ब्यूटीफुल, तुम बहुत सुंदर हो। तो कहीं ना कहीं से मैं तो आपकी सुंदरता की तो बात कर रहा हूं, लेकिन कहीं ना कहीं से आपकी वो गुणवत्ता की बात कर रहा हूं जिसमें सबसे ज़्यादा आपकी सुंदरता पर जोर दे रहा हूं। तो कहीं ना कहीं से ये मस्ट क्या हो गया, कहीं ना कहीं से परिमाणवाचक, यानी किसी नाउन और प्रोनाउन के बारे में तो हम व्याख्या कर ही रहे हैं, लेकिन बता क्या रहे हैं कि आप सुंदर हो, बात सही है, लेकिन सुंदर में भी बहुत सुंदर हो, यानी बहुत की जब बात आ जाए तो मस्ट। अच्छा, यू राइट ब्यूटीफुल, ठीक है ना, राइट्स व्हाट, कैसे लिखते हो भाई, हाँ राइट्स हाउ कैसे लिखते हो, यू राइट, ठीक है ना, मस्ट ब्यूटीफुल, ठीक है ना, तुम बहुत सुंदर लिखते हो, यू राइट मस्ट ब्यूटीफुल, तुम बहुत सुंदर लिखते हो। राइट्स व्हाट कैसे लिखते हो भाई, क्या लिखते हो, मैं sorry, writes, writes how, writes, writes how, अगर हमको सवाल पूछना होगा राइट्स हाउ कैसे लिखते हो, राइट्स हाउ कैसे लिखते हो, राइट्स ब्यूटीफुल, बहुत सुंदर लिखते हो, है कि नहीं है? तो कहने का मतलब कि अरे हमको कहना होगा शीला राइट्स ब्यूटीफुल, ठीक है ना। अगर हमको कहना होगा Sheila writes must beautiful, Sheila बहुत ही सुंदर लिखती है, तो कहीं ना कहीं से लिखने का तो काम जरूर कर रही है, लेकिन लिखने पर हम जोर दे रहे हैं कि नहीं, लिख तो जरूर रही है, सुंदर तो लिख रही है, लेकिन कहीं ना कहीं से बहुत सुंदर लिख रही है, सुंदरता में भी एक और सुंदरता बढ़ा रहे हैं, ठीक है ना। अच्छा, रैदर मतलब भी होता है बहुत, ठीक है ना, रैदर मतलब भी होता है बहुत, ठीक है ना। I am, ठीक है ना, मान के चलिए अगर हमको कहना होगा कि शी इज रैदर देन, ठीक है ना, रैदर देन शी इज, माने मान के चलिए कि शी यहाँ पर लिखें इज रैदर, रेदर देन, और देन तो कभी भी कंपेरिजन वर्ड में आता है, तो she is rather than, she is, पहले लिख देते हैं she is beautiful, she is beautiful है, वो सुंदर है, she is beautiful rather than, rather, rather than, ठीक है ना, शालू, मान के चलिए है शी इज ब्यूटीफुल, वो तो सुंदर है, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, रैदर देन शालू, यानी शालू से बहुत सुंदर है, तो she is beautiful rather than Shalu, यानी शालू से बहुत, शालू से सुंदर है लेकिन बहुत सुंदर है, तो रैदर मतलब बहुत। तो जब भी कभी नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताने के साथ साथ किसी वर्ब पर और भी ज़्यादा जोर दिया जाता है या किसी एडजेक्टिव वर्ड पर और ज़्यादा जोर दिया जाता है तो उसको हम लोग एडवर्ब कहते हैं। अब आइए पाँच नंबर की बात करते हैं, एडवर्ब्स ऑफ मैनर, ठीक है ना, रीतिवाचक। ये तो आप बहुत अच्छा तरीके से जानते हैं, एडवर्ब की पहचान सबसे ज़्यादा इसी से कर ली जाती है। आपको सिखाया गया होगा कि जब भी कभी एडजेक्टिव वर्ड में एल वाई लास्ट में आ जाए तो समझ लेना कि वो क्या है, एडवर्ब है। लेकिन एडवर्ब में कौन सा एडवर्ब, एडवर्ब ऑफ मैनर वाली है, रीतिवाचक, जिस, जिस वर्ड से रीतिवाचक क्रिया विशेषण का बोध हो रहा है, जैसे कि ब्यूटीफुली, क्विकली, स्लोली, है ना। यहाँ पर देखिएगा हो क्या रहा है, समझिएगा इस बात को, जैसे कि मतलब वह सुंदर, माने वो सुंदरता के साथ लिख रही है, माने उसके अंदर माने सुंदरता है, शी राइट्स ब्यूटीफुली, वो सुंदर तरीके से लिखती है। देखिए जब भी एल वाई लास्ट में आता है ना तो सी तरीके के भाव उत्पन्न करता है, कहीं ना कहीं से उस वर्ड में क्या करता है, माने की तरह या से तरीके से माने आ, आता है लगभग। कैसे, जैसे हमको कहना होगा कि अरे यार वो बहुत अच्छा तरीका से लिख रही है, बहुत ही सुंदर तरीका से लिख रही है, तो हम क्या कहते हैं, she writes beautifully, she writes beautifully, writes what, कैसा लिखती है भाई, शी राइट्स ब्यूटीफुली, ठीक है ना। शी राइट्स क्विकली, वो बहुत तेजी से लिखती है। शी राइट्स स्लोली, वह धीरे धीरे लिखती है। तो धीरे धीरे, बहुत तेजी से, बहुत सुंदर तरीका से, तो के तरीकों के अर्थ में भी एल वाई का इस्तेमाल किया जाता है। तेजी से माने माने मान के चलिए कि अगर हमको कहना है किसी भी एडजेक्टिव पर जोर देना है, जैसे सपोज मान के चलिए वो तो तेज़ दौड़ रहा है लेकिन वो काफ़ी तेज़ दौड़ रहा है, इसलिए वो तेज़ी से दौड़ रहा है, ठीक है ना। तो तेज में काफ़ी हम लोग क्या कर रहे हैं ना, जोर दे रहे हैं, जैसे कि तेज़ दौड़ रहा है, तेज़ी से दौड़ रहा है, है ना। तो ये बातें हो गई। तो ब्यूटीफुल, वो सुंदर तरीके से लिख रही है, ब्यूटीफुली, शी राइट्स ब्यूटीफुली, ठीक है ना। क्विकली है, शी राइट्स क्विकली, वो बहुत तेज़ी से लिखती है, ठीक है ना। अच्छा यहाँ पर देखिए शी राइट्स स्लोली, यार वो बहुत धीरे धीरे लिखती है, ठीक है ना। अब आइए, आए यू आर कमिंग स्लोली, तुम धीरे धीरे आ रहे हो, यार ये कौन सा मतलब हुआ यार। You are coming slowly by slowly, why, what is the reason behind it. हो सकता है there is a pain in your leg, हो सकता है तुम्हारे पैर में दर्द होगा, है ना, या there is a pain in your wrist, हो सकता है। नो प्रॉब्लम, मतलब जो कुछ भी कहना हो, मान के चलिए किसी वर्ब के साथ साथ किसी नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताते हुए, ठीक है ना, कहीं ना कहीं से वर्ब की विशेषता को बताता है वर्ड, तो वो क्या हो जाता है adverb में। और adverb में जब जब भी रीतिवाचक के साथ किसी वर्ड को निकाला जाता है तो वो कहीं ना कहीं से किसी काम को सुंदर तरीके से किया जा रहा है, तो अगर सुंदर तरीके से किया जा रहा है, तेजी से किया जा रहा है, तो जब भी की तरह या तेजी से या धीरे से जब भी लास्ट में से आए तो समझ लेना कि वो क्या है, adverb ऑफ मैनर है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। ब्यूटीफुली, क्विकली, स्लोली, जब भी कभी एडजेक्टिव में एल वाई लास्ट में आ जाए तो समझ लेना adverb ऑफ मैनर है। adverb तो जरूर है लेकिन adverb में कौन सा, तो adverb ऑफ मैनर, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। ये बातें आपको समझ में आ गई। अब आइए यहाँ पर देखिए, अब है छह number adverbs of affirmation and negation, ठीक है ना। यहाँ देखिए स्वीकारात्मक और नकारात्मक, यहाँ पर स्वीकार भी किया जा रहा है, नकारा-, नकारात्मक भी कभी बोध हो रहा है। यस आई विल गो, हाँ मैं जाऊंगा, मैं जाऊंगा जरूर, लेकिन क्या मैं हाँ भर रहा हूँ, हाँ जाऊंगा, यस आई विल गो. अच्छा sure, surely I will go, मैं एकदम जाऊंगा, एकदम श्योर है कि मैं जाऊंगा, तो श्योरली आई विल गो. तो जब भी कभी इस तरीके से आ रहा है तो कहीं ना कहीं से श्योर, मतलब कहीं ना कहीं से एक्सेप्टेशन की भावना हो रही है। No no I will never go, no I will never go, no बिल्कुल मैं नहीं जाऊंगा, कभी नहीं जाऊंगा, है मैं जाऊंगा तो ये हो गया श्योर जाऊंगा, जाओगे, yes sure I will go, sure I will go. मैं जाने का काम तो कर रहा हूं लेकिन उसमें श्योरिटी दे रहा हूं, यानी उस क्रिया में श्योरिटी का भाव हो रहा है, एक्सेप्टेशन की भाव हो रही है, तो ये हो गया श्योर, श्योर से श्योरली बन गया, तो कहीं ना कहीं से ये क्या हो गया भाई, मैं एकदम जो है ना एक्सेप्टेशन की भावना दे रहा हूं, yes sure I will go, हाँ मैं बिल्कुल जाऊंगा। एक हो गया no never I will go, मैं नहीं जाऊंगा, तो मैं जाने का बात कहाँ कर रहा हूँ, नहीं जाने का बात कर रहा हूँ, यानी कि जाने की क्रिया में नहीं जोड़ना, कहीं ना कहीं से ये नकारात्मक भाव उत्पन्न कर रहा है, ये क्या हो जाएगा, नकारात्मक निगेशन का भाव आ जाएगा। सडनली, अचानक वो जाता है, सडनली ही गोज, अचानक वो जाता है, तो कभी सडनली भी वर्ड जो होता है ना वो क्या आ जाता है, कहीं ना कहीं से एक्सेप्टेशन के भावना से भी हो जाता है, ठीक है ना। हाँ, अचानक वो चला जाता है, है ना, तो ये चीज़ें हो गई। अच्छा, बात करते हैं सात नंबर में adverbs ऑफ रीज़न, यानी जब भी कभी कारण, एक ऐसे एडवर्ब वर्ड जो किसी मान के चलिए कि वर्ब के साथ या किसी नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताने के साथ साथ उसका कारण भी बता रहा हूँ। जैसे कि आप जाते हो, you go hence I will not go, you are going hence I will not go, तुम जा रहे हो इसीलिए मैं नहीं जा रहा हूँ, है you are going hence I will not go, तुम जा रहे हो इसलिए मैं नहीं जाऊंगा, तुम जा रहे हो इसलिए मैं नहीं जा रहा हूँ, है हेंस इस प्रकार या इसलिए, you are going hence I am not going, ठीक है ना, है यू कभी कभी आप एप्लीकेशन में देखते हैं सबसे ज़्यादा देयरफॉर का इस्तेमाल उसी में होता है, ठीक है ना। Sir please give me a four days holiday, ठीक है ना, because my sister ceremony is going to held, ठीक है ना, मेरे बहन की शादी होने जा रही है, hence I would like to say you, है, या hence I would like to appeal you, है ना। तो यह क्या होता है, हेंस का भी प्रयोग होता है कभी कभी, therefore, therefore I will I will not attend in your school for four days, है, चार दिन के लिए मैं आपके विद्यालय में अटेंड नहीं रहूँगा, तो देयरफॉर का इसलिए। यहाँ पर क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं से क्रिया के साथ साथ कारण का बोध कराया जा रहा है। जैसे कि सर मेरी बहन की शादी है, ये क्रिया का काम दिखाया जा रहा है कि नहीं। कोई काम को किसी मास्टर या किसी मान के चलिए अध्यापक हो या फिर कोई भी व्यक्ति हो, किसी के सामने अगर काम की बात कर रहे हो और काम में कोई अड़चन की बात कर रहे हो कि एक्चुअली क्या है ना कि मेरी बहन की शादी है या मेरे भैया की शादी है या मेरे पापा आने वाले हैं, मैं उनको रिसीव करने जा रहा हूँ, इसलिए सर मैं आपके विद्यालय में एक दिन के लिए जो है ना एब्सेंट रहूँगा। तो आप क्या कर रहे हो, कहीं ना कहीं से कोई काम को बता करके, यानी आप कोई काम को दिखा करके किसी सामने वाले को काम को दिखा करके अपने क्रियाकलाप को कुछ दिन के लिए बाधित करते हुए कहीं जाने की बात कर रहे हो, इसलिए ये क्या हो जाएगा, कहीं ना कहीं से कारणवाचक यानी रीजन ऑफ एडवर्ब यानी एडवर्ब ऑफ रीजन के अंतर्गत ये एडवर्ब आएगा। यानी क्रिया पर तो माने मान के चलिए कि क्रिया को ही विशेषता को ना बता रहे थे, एक ऐसा एडवर्ब जो क्रिया को विशेषता को बताए, यानी कोई काम हो रहा है उसकी विशेषता को बताए कि कोई काम तो हो रहा है, लेकिन अब मान के चलिए कि सर अब हमारे पापा आने वाले हैं तो मैं तो जाऊँगा रिसीव करना, तो इसलिए मैं आ, सर बता रहा हूँ कि मैं कल विद्यालय में नहीं रहूँगा, यानी कि जो काम मेरा विद्यालय आने का है वो कल के लिए बाधित रहेगा, मैं जा रहा हूँ पापा को आज बुलाने के लिए, परसों लौटूंगा, ठीक है ना, यानी एक दिन लग जाएगा। तो मान के चलिए कल ही लौट लौटता हूँ अगर रात को, तो फिर मैं परसों से स्कूल आऊँगा, यानी क्रिया का तो बात हो रही है लेकिन वो बाधित होने का बात हो रहा है और उसमें सो कॉज क्या दिखाया जा रहा है, देयरफॉर, इसीलिए मैं नहीं आऊँगा। क्यों नहीं आऊँगा भाई, आऊँगा तो क्यों आऊँगा, नहीं आऊँगा तो क्यों नहीं आऊँगा, इन दोनों के बीच के कारण को बताने वाला वर्ड क्या हो जाता है, कहीं ना कहीं से एडवर्ब ऑफ रीजन हो जाता है। सो दस है, तुम यह काम किया, ठीक है ना, इसीलिए मैं ये काम नहीं किया, you did this work so I did not this, ठीक है ना। अच्छा, if you अगर मान के चलिए कि दस का प्रयोग करना इस प्रकार, ठीक है ना, मान के चलिए कि अगर if I am teaching you, ठीक है ना, डेली बाय डेली, ठीक है ना, दस इस प्रकार यू ऑल, ठीक है ना, विल बिकम सक्सेसफुल पर्सन, ठीक है ना, आप सभी जो है ना सफल व्यक्ति बन जाओगे, इस प्रकार आप सभी सफल व्यक्ति। तो ये जितने भी है ना किसी काम के, किसी क्रियाकलाप को दिखा करके या फिर उसमें सकारात्मक नकारात्मक की भावना डाल करके और बीच में अड़चन वाली माने बातें किया जाता है ना जब भी, तो ये किस में आ जाता है, कहीं ना कहीं से एडवर्ब ऑफ रीजन में आ जाता है, ठीक है ना। अब आइए आठ नंबर की बात करते हैं, इंटरोगेटिव एडवर्ब। ये देखिए मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, जितने भी मैं पार्ट ऑफ स्पीच के जितने भी उसके अंतर्गत आए जाने वाले जितने भी मान के चलिए noun, pronoun, adjective, verb, adverb, अभी एडवर्ब पढ़ा रहे हैं, फिर उसके बाद हम प्रीपोजिशन पढ़ाएंगे, कंजक्शन पढ़ाएंगे, इंटरजेक्शन, उसके बाद पार्ट ऑफ स्पीच संपूर्ण समाप्त हो जाएगा। लेकिन देखिएगा माने हर एक पार्ट में आपको इंटरोगेटिव देखने को मिल रहा है, कभी कभी मान के चलिए कि अफर्मेशन देखने को मिलता है, तो कभी कभी रिलेटिव वर्ड देखने को मिलता है। तो कहीं ना कहीं से वो कहीं ना कहीं से जिस तरीके से हम लोग पहले से पढ़ते आ रहे हैं ना, उसी की आदत अगर लगा लें तो लगभग लगभग कुछ चीज़ें समझ में आ जाती है और क्लियर हो जाता है। सुनिएगा, इंटरोगेटिव एडवर्ब में क्या हो रहा है, जैसे प्रश्नवाचक, ये एक ऐसा एडवर्ब होता है ना जो प्रश्न को पूछता है, ठीक है ना। मान के चलिए कि वेन है, वेयर है, हाउ है, वाई है, ये सब है। अच्छा देखिए ये किस तरह करता है, जैसे है you are going I know very well, you are going है तुम जा रहे हो ये तो मेरे को पता है, लेकिन व्हेन विल यू गो, तुम कब जाओगे, है व्हेन, मैं कल तुम पटना जा रहे हो, I know very well you are going to Patna tomorrow, but when will you go, तुम कब जाओगे, व्हेन विल यू गो, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगे। ये व्हेन क्या कर रहा है, ये जा, देखो मान लो कोई व्यक्ति तो जा रहा है जरूर है, कोई व्यक्ति जा रहा है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले यही बात कहते हुए अभी लास्ट माने इस वीडियो के अंतिम, ठीक है ना, छोर पर आ गए हैं। मैं शुरू से ही कहते आ रहा हूँ कि कोई भी एडवर्ब या तो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताता है या नाउन और प्रोनाउन की विशेषता को बताने के साथ साथ वर्ब की विशेषता को बताते हैं। ए, जाने का तो काम हो रहा है, लेकिन कब, यहाँ पर सवाल पूछा जा रहा है। यही है इंटेरोगेटिव एडवर्ब। इंटेरोगेटिव एडवर्ब के अंतर्गत आए जाने वाले जितने भी वर्ड होते हैं ना, वो कहीं ना कहीं से सवाल पूछता है, ठीक है ना। जा रहे हो ठीक है बाबू, अच्छी बात है जाओ, लेकिन कब जा रहे हो, व्हेन विल यू गो, कब जाओगे, ठीक है ना। हाउ विल यू गो, कैसे जाओगे, वाई विल यू गो, क्यों जाओगे, है कि नहीं। तो कहीं ना कहीं से ये क्या कर रहा है, प्रश्न पूछ रहा है। अब आइए बात करते हैं नौ नंबर में, रिलेटिव एडवर्ब है, संबंधवाचक, व्हेन, वेयर, हाउ है। अब यहां पर ये किस तरीके से मैं समझा दे रहा हूं, सुनेगा है, I will eat, मैं तो खाऊंगा जरूर, when you eat, when you eat या when you will, यहाँ will silent रहता है। I will eat, मैं खाऊंगा, when you will eat. अब ये क्या कर रहा है, रिलेटिव adverb है, यानी संबंधवाचक, इसको संबंध के तरीके से जोड़ना है, ठीक है। देखिएगा संबंधवाचक क्रिया विशेषण क्या है भाई, एक ऐसा adverb वर्ड जो कहीं ना कहीं से दो वाक्य, दो शब्दों को जोड़ने का काम कर रहा हूं, ठीक है ना। ये क्या हो जाएगा, रिलेटिव adverbs हो जाएगा। देखिएगा आई ईट या I will eat when you will eat या when you eat. अगर यहाँ विल लगा दिए, अगर यहाँ पर तो यहाँ पर विल मत लगाना, अगर यहाँ पर विल नहीं लगाए तो यहाँ पर विल लगा देना, नो प्रॉब्लम, कहीं एक जगह लगा देना हेल्पिंग वर्ब है। I will eat when you eat, मैं खाऊंगा जब तुम खाओगे। तो यहाँ पर क्या हो गया, व्हेन, ये दो वर्ड को जोड़ रहा है कि नहीं, सॉरी दो वाक्यों को जोड़ रहा है कि नहीं, दो सेंटेंस को जोड़ रहा है कि नहीं जोड़ रहा है, तो कहीं ना कहीं से ये व्हेन। अच्छा है, तुम जाओगे, तुम जहां जाओगे वहां मैं जाऊंगा, where you go where I will go, <laughs> है ना। तो ये क्या हो गया, वेयर भी है। कैसे हो, जैसे तुम हो, how are you, how you are, जैसे तुम हो, how are you, कैसे हो, how you are, जैसे तुम हो। तो कहीं ना कहीं से ये क्या है, ये रिलेटिव वर्ड की तरह काम करता है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, रिलेटिव adverb, यानी कि बोले तो संबंधवाचक क्रिया विशेषण। तो I hope कि जो मैं Types of adverb पढ़ाने की और आपके दिमाग में पूरे अच्छे तरीक़ा से घुसाने की जो कोशिश किया था, बहुत ही अच्छे ढंग से मैंने आपको समझाने की कोशिश किया था। उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे ढंग से आपके दिमाग में ये बात फिट हो गई होगी, पूरा का पूरा Types of adverb आपके दिमाग में सेट हो गया होगा। तो गारंटी के साथ आप कमेंट करके बताइए कि यस सर, मैं adverbs जो भी आप Types of adverb पढ़ाएं हमको अच्छे ढंग से समझ में आ गया है। अब नेक्स्ट वीडियो लेकर के आइए ताकि वो भी हम लोग समझ लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।